उत्तर पूर्वी दिल्ली के सबसे बड़े अस्पताल स्वामी दयानंद अस्पताल का पूरा स्टाफ इन दिनों हड़ताल पर है। स्टाफ का कहना है कि उनको चार महीने से वेतन नहीं मिला है, जिसके चलते कर्मचारियों को तमाम दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि स्वामी दयानंद अस्पताल के सीनियर डॉक्टरों का आरोप है कि एक तरफ तो ठेकेदारों को समय पर पैसा मिल रहा है, दूसरी तरफ कोरोना योद्धाओं को चार महीने से सैलरी नहीं मिल पाई है, जिसके चलते स्वामी दयानंद अस्पताल का पूरा स्टाफ दो दिन से हड़ताल पर है।
हम लोगों की अक्टूबर की सैलरी सबकी कल आ गई है, लेकिन उसके बाद हमारे को कोई भी आश्वासन या कुछ भी नहीं दिया जा रहा है। हमने प्रोटेस्ट पहले भी किया, हमने कल से भी किया, लेकिन कल से हमारे पास कोई भी पदाधिकारी प्रशासन से मिलने नहीं आया। उससे हमसे कोई बात नहीं की जा रही है, हमें कुछ नहीं बताया जा रहा है कि हमारी सैलरी कब आएगी। उसी के उपलक्ष्य में हमने यह प्रोटेस्ट निकाला है दिखाने के लिए कि लोग हम लोग भी परेशान हैं।
इससे पहले भी कह चुके हैं कि हमें ईश्वर ने ऐसा परोपकारी जीवन और ऐसा परोपकारी हमें कार्य दिया है कि जिससे कि हमें किसी भी मरीजों को मतलब कोई नुकसान ना हो। हम तो सिर्फ एक इंसानियत के नाते यही सोचते हैं कि कोई भी मरीज असहाय ना रहे और उनको हम जो भी दवाई या जो भी इलाज है वो कर सकें। लेकिन मजबूर इसलिए है कि चार माह का वेतन, अब कल इन्होंने एक अक्टूबर का हमें वेतन दिया है, लेकिन फिर भी नवंबर, दिसंबर, जनवरी तो तीन महीने फिर हमारे ऊपर चढ़ गए हैं।
कमिश्नर साहब ने मिलने के लिए बोला था, लेकिन हमें अभी तक कोई प्रॉपर आश्वासन नहीं मिला सर से कि हमें कब तक हमारी सैलरीज मिल जाएंगी। तो जब तक हमें कोई अश्योरेंस नहीं मिलेगी तब तक हम किसी तरह पीछे नहीं हटेंगे।
मैम आगे की क्या किस तरीके से आप करेंगे, क्योंकि सैलरी का भी
अभी तो हमारा कंटिन्यू चल रहा है। जैसे कि अभी सबने सर ने बताया कि अभी हमारे को कोई आश्वासन नहीं है। हमारी एक सैलरी आई है, अभी हमारी दो सैलरी पेंडिंग है और जिसमें जनवरी की भी ऐड हो चुकी है, जनवरी की भी ऐड हो चुकी है, तो हमारी तीन सैलरी पेंडिंग है।
तीन तीन।
एटलीस्ट हमको दिसंबर तक का आज या कल में क्लियर कर दें तो हम सोच सकते हैं।
यानी कि
अभी हम सोचेंगे भी नहीं कि हम अपना प्रोटेस्ट वापस लें।
यानी।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra T V app, available on Google Play and App Store. Download it now.